Our first question is A. Paste your photograph of present and when you are two years old. आपको यहाँ पे जो ये ब्रैकेट दिख रहे हैं, इसमें आपको अपना जो अभी आप जैसे दिखते हो वो वाला फ़ोटो और जब आप टू इयर्स के थे यानी जब दो साल के थे वो वाला फ़ोटो आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। अपना कोई भी फ़ोटोग्राफ जो आप पासपोर्ट फ़ोटो हो जो, वो आपको यहाँ पर और यहाँ पे जो जब आप दो साल के थे यानी टू इयर्स के थे वो वाला आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। क्वेश्चन नंबर बी है टिक द करेक्ट ऑप्शन, यानी सही वाले ऑप्शन पर टिक करना है। फर्स्ट है our body has dash, तो हमारी बॉडी में क्या होते हैं? वन पार्ट, मेनी पार्ट्स या थ्री पार्ट्स, यानी तीन पार्ट होते हैं या वन पार्ट होते हैं या बहुत सारे। तो करेक्ट आंसर है B many parts. Okay, our body has many parts. Second question is second is we use our arms, hands and finger. हम हमारे आर्म्स का, हैंड्स का और फिंगर का यूज़ करते हैं dash to do some work, यानी इसका सही आंसर आएगा ऑल टुगेदर। हम ये तीनों को मिलाकर क्या करते हैं, किसी भी काम को करने के लिए इन तीनों का यूज़ करते हैं, आर्म्स का, हैंड्स का एंड फिंगर्स का। तो करेक्ट आंसर आएगा ऑल टुगेदर। थर्ड है the dash help to fold and unfold the leg. वो कौन है जो हमें पैर फोल्ड और पैर को खोलने में मदद करता है? थाई, टो या नी, यानी कि घुटना। तो करेक्ट आंसर है नी, यानी जो हमारा घुटना होता है, नी होता है, वो हमें हेल्प करता है फोल्ड और अनफोल्ड करने में लेग को, यानी पैर को फोल्ड और अनफोल्ड यानी खोलने और बंद करने में। फोर्थ है what is it that makes you able to eat and laugh. वो क्या है जिससे हम खाते हैं और हंसते हैं? ऑप्शन है ए लिप्स, बी फेस या सी माउथ। तो आंसर आएगा माउथ। हम हमारे माउथ की हेल्प से ईट करते और लाफ करते यानी हंसते हैं और खाते हैं। Okay, C write T for true and F for false this statements. इनके लिए हमें ट्रू और फॉल्स लिखना है। फर्स्ट है we eat with our mouth, क्या हम हमारे मुंह से खाना खाते हैं? आंसर है ट्रू, यस, यानी हम हमारे माउथ की हेल्प से खाना खाते हैं। Second, the arms are use for kicking.
जो हमारे आर्म्स होते हैं मतलब जो हमारी भुजाएँ होती है, वो किक करने में मदद करती है? नो, हम हमारे लेग्स की हेल्प से फुटबॉल को किक करते हैं, है ना? तो ये आंसर आएगा फॉल्स। थर्ड है we use our back to take rest. क्या हम हमारी पीठ का यूज़ करते हैं आराम करने में? Yes, true. फोर्थ है the shoulder do not perform any function. क्या जो हमारे शोल्डर होते हैं, यानी जो कंधे होते हैं, वह कोई काम नहीं करते? नहीं, वो करते हैं, इसलिए ये फॉल्स आएगा, क्योंकि हम हमारे शोल्डर की हेल्प से ही कोई भी वजनदार सामान जैसे बैग हुआ या कुछ भी हुआ तो शोल्डर की हेल्प से ही उठाते हैं, है ना? तो ये आंसर फॉल्स हुआ। डी फिलिंग द ब्लैंक्स, हमें इनमें फिल करना है, इसके लिए हमें यह हेल्प बॉक्स भी दिया है। शोल्डर, माउथ, लेग्स, हैंड्स, ये चार ऑप्शन दिए, इसमें से हमें ये फिल करना था। तो फर्स्ट है we use our dash to write. हम हमारे किस बॉडी पार्ट का यूज़ करते हैं लिखने के लिए, राइट करने के लिए? तो आंसर आएगा हैंड्स। हम हमारे हैंड्स का यानी हाथ का यूज़ करते हैं लिखने के लिए, ये लिखा है हैंड्स। ओके, सेकंड है we use our shoulder to carry loads. जो हम हमारे कंधे होते हैं उसका यूज़ हम कुछ भी कैरी करने के लिए, लोड्स यानी कुछ भी वजनदार सामान उठाने के लिए यूज़ करते हैं, शोल्डर का यूज़ करते हैं कुछ भी वजनदार सामान को उठाने में। थर्ड है we use our legs for cycling. जो हमारे पैर होते हैं हम उनका यूज़ काय में करते हैं? साइकिलिंग करने में। फोर्थ है we use our mouth for laughing, मतलब हंसने के लिए हम हमारे माउथ का यूज़ करते हैं। ओके, ये इसमें आपको स्पेलिंग समझ नहीं आएगी तो इसमें से आप फील कर लेना। अब नेक्स्ट है ई। ई है आंसर दिस क्वेश्चंस. फर्स्ट है which body parts help you in playing football. कौन सा बॉडी पार्ट्स है जिसके आप, जिसकी हेल्प से आप लोग फुटबॉल प्ले कर सकते हो? तो हम लेग्स की हेल्प से करते हैं ना, फुटबॉल को किक करना पड़ता है, इसलिए हम उसे लेग्स की हेल्प से करेंगे। Legs help us in playing football. जो पैर होते हैं वो हमें हेल्प करते हैं फुटबॉल प्ले करने में, क्योंकि इसका नाम ही फुटबॉल, पैरों से खेलने वाला फुटबॉल, इसलिए हम इसमें लेग्स का यूज़ करते हैं। Second, which body part works when you fly a kite. आप कौन से बॉडी के पार्ट का यूज़ करते हैं पतंग उड़ाने में? Our arms, hands and finger, जो हमारी भुजा है, हाथ है और उंगलियां हैं, works when we fly a kite. जब हम पतंग उड़ाते तो ये हमारे आर्म्स, हैंड्स एंड फिंगर हमें हेल्प करते हैं। इसी के साथ ये चैप्टर फिनिश होता है।
आप लोगों को अपनी कॉपी अच्छे से कंप्लीट करवा करना है, ओके? और अच्छे से बिल्कुल कॉपी में नीट एंड क्लीन हैंडराइटिंग में लिखना है आप लोगों को। चलो नाउ.